Hello friends, welcome to mom's Khana Khazana. हरे मटर से तो आपने बहुत तरह की सब्जियाँ बनाई होंगी, मटर पनीर, आलू मटर या मटर फ्राई, पर आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ हरे मटर से बहुत ही एक यूनिक सब्जी जो मेरे घर में खास तौर से सभी को बहुत ज्यादा पसंद आती है। तो चलिए फिर देखते हैं इस मजेदार सी सब्जी को कैसे बनाया जाता है।
इस रेसिपी के लिए मैंने लिए हैं ये एक कटोरी फ्रेश मटर। इसे हम एक मिक्सी के छोटे जार में डाल देंगे और थोड़ा सा डालेंगे फ्रेश हरा धनिया, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक, दो लहसुन की कलियाँ और वन फोर टीस्पून जीरा। अब इन सबको हम बगैर पानी डाले थोड़ा सा रुक रुक कर इसको दरदरा सा पीस लेंगे। बहुत बारीक पेस्ट इसका नहीं होता है और ना ही हमें करना है। बस इसे रुकेंगे, थोड़ा सा चलाएँगे, थोड़ा सा रुकेंगे और चलाएँगे और इसका एक स्मूथ सा हम पेस्ट बना लेंगे। मटर हमारा पिस करके तैयार हो गया है और आप देखेंगे कि ये थोड़ा सा ऐसे दरदरा सा भी होता है और थोड़ा सा स्मूथ भी होता है। तो मटर में अपना ही पानी होता है तो इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब इसे हम पलट लेंगे एक थोड़े से बड़े बोल में। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बेसन इसकी अच्छी सी बाइंडिंग के लिए, और वन फोर टी स्पून नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। आप कितना मटर आप पीस रहे हैं उस हिसाब से आपका इसमें बेसन जाएगा। हमें जनरली इसको जैसे हम कोफ्ते वगैरह बनाते हैं, हमें इसका उस तरह का बैटर चाहिए है। आप देखेंगे कि दो चम्मच से ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब स्टीम करने के लिए मैंने रखी है गैस पर ये कढ़ाई। अपनी बड़ियों को स्टीम करने के लिए मैं ले रही हूँ ये एक मेरे पास छोटा वाला इडली की प्लेट थी तो वही मैंने ली है और इसको मैंने अच्छे से तेल से जो है ग्रीस कर दिया ताकि हमारी बड़ियाँ उसमें चिपके ना। इसके अंदर आप एक फायर रिंग रखकर कोई भी जाली या प्लेट रखकर उस पर भी आप स्टीम कर सकते हैं, पर मेरे पास ये छोटा वाला इडली का प्लेट था तो मैं इसी में स्टीम कर रही हूँ। अब छोटी-छोटी बड़ियाँ हम इसके अंदर इस तरह से डाल देंगे, छोटी या बड़ी, मतलब जैसी आपको पसंद हो, पर ये थोड़ी सी ऐसे मीडियम सी रहती हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। किसी भी जाली पर आप बनाएं उसे आप ऑयल से ग्रीस जरूर कर लें ताकि हमारी बड़ियां जो हैं वो आराम से निकल जाएं, उस पर चिपके नहीं। अब इसे ढक कर लगभग छह से सात मिनट के लिए इसे हम स्टीम होने देंगे। बिल्कुल ये अच्छे से स्टीम हो जाए। लगभग सात मिनट हो गए हैं और बड़ियां भी हमारी स्टीम हो ही गई हैं। और अगर आपको चेक करना है तो कोई भी टूथपिक या कांटा डालकर देख लें तो आप देखेंगे कि अगर इसमें से ये बिल्कुल इस तरह से जो है क्लीन आ रहा है तो आपकी बड़ियां बिल्कुल अच्छे से स्टीम हो गई हैं।
अब गैस बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे, तब हम इसे निकालेंगे। वैसे तो अगर ऑयल लगा रहे तो आप देखेंगे कि ये आराम से निकल जाती हैं। फिर भी अगर थोड़ा सा ठंडा होने पर निकालेंगे तो ये और भी अच्छे से रिमूव हो जाएँगे।
अब हम बनाएँगे सब्ज़ी की ग्रेवी के लिए बढ़िया सा मसाला।
तो मैंने जिसमें मटर पीसा था वही एक जार ले लिया है और मैंने लिया है एक बड़ी साइज़ का प्याज और दो टमाटर, जिसको रफली चॉप कर लिया है। इसी मिक्सी के जार में हम डाल देंगे और इसमें डालेंगे हम दो हरी मिर्च, दो कली लहसुन की और बिल्कुल थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा जीरा। और अब इसका हम बिल्कुल स्मूथ सा एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब गैस पर रखी है मैंने कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच भरकर ऑयल, या आप ये सोच लीजिए दो टेबल स्पून। अब इसमें मैं डाल दूँगी जो हमने ये टमाटर और प्याज का पेस्ट बनाया था। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। आधी चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर। चूँकि हमने इसमें हरी मिर्च पीसी है और वड़ियों में भी अपने हरी मिर्च पीसी है, इसलिए मैं अच्छे कलर के लिए डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसे हम मीडियम आंच पर इसका ऑयल रिलीज़ होने तक हम इसे भून लेंगे। मसाला हमारा एकदम अच्छे से भुन गया है और मसाले को जो है आप बिल्कुल मीडियम आंच पर ही भूने चलाते हुए चार से पाँच मिनट में मसाला अच्छे से मीडियम आंच में भुन जाता है और बहुत ही अच्छा भुनकर तैयार होता है। आप देखेंगे कि इसने बिल्कुल ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है। अब इसमें हम डालेंगे ज़रूरत के अनुसार पानी। वैसे इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा ही डलता है क्योंकि जब इसमें हम बड़ियाँ डालेंगे तो बड़ियाँ जो है वो काफ़ी सारा पानी जो है एब्जॉर्ब कर लेती है। जैसे कि हम कोफ्ते वगैरह के लिए डालते हैं, बिल्कुल उतना ही हमें इसमें पानी डालना है। मैं इतनी बड़ियों के लिए डाल रही हूँ डेढ़ गिलास पानी। इसमें एक अच्छा सा बॉयल हम आने देंगे। ग्रेवी में एक अच्छा सा बॉयल आ गया है। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला। अब सारी बड़ियाँ हम इसमें डाल देंगे। आप देखेंगे कि ठंडी होने के बाद ये बहुत अच्छे से निकल गई। सारी बड़ियाँ अब इसमें हम डाल देंगे और इसे अब हम ढक कर मीडियम आंच पर लगभग छः से सात मिनट के लिए पकाएँगे ताकि बढ़िया अच्छे से फूल जाए, उसके अंदर ग्रेवी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। सब्ज़ी हमारी एकदम तैयार हो गई है और ये अभी ठंडी होकर और भी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। अब हम गैस बंद कर देंगे और बस लास्ट में डाल देंगे हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया।
और इसे बहुत अच्छे से मिला देंगे। और सर्व करें एकदम गर्मा गर्म ये सब्ज़ी आपको बिल्कुल अलग और डिफरेंट टेस्ट देगी। ये हमारी टेस्टी सी बिल्कुल नए तरीके की मटर मंगौड़ी की सब्ज़ी तैयार है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ये आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और इसे आप राइस से भी खा सकते हैं, चपाती से भी खा सकते हैं। ये दोनों तरह से बहुत ही बढ़िया लगती है।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। एक बार फिर मिलेंगे और एक नए वीडियो के साथ। तब तक take care and bye bye.